हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GS by Abhishek में। मेरा नाम है अभिषेक डंडरियाल और आज हम एक नया चैप्टर लेके आए हैं अपनी Ghatna chakra Sanchipt Samanya Gyan 2022 का जो एडिशन है उसमें Science एवं टेक्नोलॉजी। तो चलिए शुरू करते हैं। भारतीय परमाणु अनुसंधान, ये न्यूक्लियर research जो इंडिया में है उसका एक पार्ट है। तो भारत सरकार द्वारा अगस्त 1948 में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना की गई। डॉक्टर होमी जे भाभा या होमी जहांगीर भाभा को इस विभाग का अध्यक्ष बनाया गया। परमाणु ऊर्जा विभाग प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में कार्य करता है और सेम यही जो स्पेस हमारा अंतरिक्ष विभाग है वो भी प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में ही काम करता है। परमाणु अनुसंधान के अनुसंधान एवं विकास के मुख्य केंद्र, ए भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, Bhabha atomic research centre BARC. Bhabha परमाणु अनुसंधान केंद्र ट्रॉम्बे मुंबई में स्थित है। कनाडा के सहयोग से बार्क में साइरस तापीय रिएक्टर की स्थापना की गई थी। साइरस तापीय रिएक्टर की स्थापना कनाडा के सहयोग से की गई है। बी इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र, Indira Gandhi centre for atomic research, I C I G C A R. इस केंद्र की स्थापना वर्ष 1971 में कलपक्कम तमिलनाडु में की गई थी। आगे फास्ट ब्रीडर रिएक्टर से संबंध में अनुसंधान एवं विकास करना आई जी सी ए आर का मुख्य कार्य है। देखिए ब्रीडर रिएक्टर कई तरीके के होते हैं। एक liquid metal fast breeder reactor होता है, एक फास्ट ब्रीडर रिएक्टर नॉर्मली होता है, कुछ नॉर्मल रिएक्टर्स होते हैं, तो ये उसके टाइप्स हैं। कलपक्कम मिनी रिएक्टर, इसे संक्षिप्त रूप से कामिनी भी कहा जाता है। कामिनी थोरियम यूरेनियम 233 ईंधन चक्र का उपयोग करने वाला विश्व का प्रथम रिएक्टर है। पर, परिवर्तीय ऊर्जा साइक्लोट्रॉन सेंटर। तारापुर परमाणु विद्युत गृह की स्थापना अमेरिका के सहयोग से की गई है। तारापुर भारत का पहला परमाणु विद्युत संयंत्र है। रावतभाटा परमाणु विद्युत गृह रावतभाटा राजस्थान में है। इसे कनाडा के सहयोग से प्रारंभ किया गया था। परमाणु ऊर्जा विभाग की अन्य प्रमुख इकाइयाँ, संस्थान का नाम और स्थिति देख लेते हैं। परमाणु खनिज अन्वेषण एवं अनुसंधान निदेशालय हैदराबाद, गुरु जल बोर्ड मुंबई, नाभिकीय ईंधन परिसर न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स इसको बोला जाता है हैदराबाद में, भारत यूरेनियम निगम निगम limited Jaduguda, Bharat rare earth limited Mumbai, भारतीय नाभिकीय ऊर्जा कॉरपोरेशन लिमिटेड मुंबई। भारत के मुख्य परमाणु विद्युत गृह न्यूक्लियर पावर प्लांट्स देख लेते हैं। तारापुर परमाणु विद्युत गृह महाराष्ट्र में, राजस्थान परमाणु विद्युत गृह रावतभाटा राजस्थान में, तारापुर हमारा महाराष्ट्र में और राजस्थान हमारा रावतभाटा राजस्थान में। इसके अलावा मद्रास परमाणु विद्युत गृह कलपक्कम तमिलनाडु में, नरौरा परमाणु विद्युत गृह बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में, और ये उत्तर प्रदेश का एकमात्र न्यूक्लियर पावर प्लांट है। काकरापार परमाणु विद्युत गृह सूरत गुजरात में, कैगा परमाणु विद्युत गृह ये कर्नाटक में, उत्तर नॉर्थ कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट में, उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट, कुडानकुलम परमाणु विद्युत गृह ये तिरुनेलवेली तमिलनाडु में। परमाणु परीक्षण भारत ने पहला स्वदेशी परीक्षणीय परमाणु विस्फोट 18 मई 1974 को पोखरण जैसलमेर राजस्थान में जो स्थित है वहाँ पर किया। इस परीक्षा को स्माइलिंग बुद्धा नाम दिया गया था। दूसरी बार 11 व 13 मई को उन्नीस सौ अट्ठानवे को पोखरण में कुल पाँच परमाणु परीक्षण किए गए, जिन्हें शक्ति 98 नाम दिया गया था क्योंकि उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुए थे। भारतीय रक्षा प्रौद्योगिकी डिफेंस। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन defence research and development organisation यानी डीआरडीओ की स्थापना की गई। पहला पृथ्वी मिसाइल्स के नाम है। पृथ्वी या ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाला बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र है, यानी बैलिस्टिक मिसाइल है। पृथ्वी वन की मारक क्षमता डेढ़ सौ किलोमीटर तथा भार क्षमता एक हज़ार किलोग्राम है, पेलोड बोलते हैं इंग्लिश में। पृथ्वी मिसाइल पृथ्वी मिसाइलें द्रव प्रणोदक पर संचालित है, मतलब ये लिक्विड फ्यूल से चलती हैं। धनुष धनुष पृथ्वी सेकंड प्रक्षेपास्त्र का नौसैनिक रूपांतरण है। देखिए प्रक्षेप जो पृथ्वी सेकंड है उसका ही अगर जब उसको हम नेवली नेवी में यूज़ करते हैं, नेवल फोर्सेज में यूज़ करते हैं, तो उसका नाम धनुष है। इसकी मारक क्षमता 350 किलोमीटर है। आकाश ये ज़मीन से हवा में मार करने वाला मध्यम दूरी का प्रक्षेपास्त्र है। इसकी मारक क्षमता लगभग 30 किलोमीटर है। चौथा अग्नि अग्नि ज़मीन से ज़मीन पर मार सकने वाली मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। अग्नि प्रक्षेपास्त्र की पांच श्रेणियां हैं, अग्नि प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ और पंचम। सिक्स नाग नाग टैंक रोधी निर्देशित प्रक्षेपास्त्र है, इसको एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल भी बोला जाता है। Nag ATGM anti tank guided missile. इस प्रक्षेपास्त्र की मारक क्षमता चार किलोमीटर है। यह दागो और भूल जाओ, इंग्लिश में बोलते हैं इसे फायर एंड फॉरगेट, यानी दागो और भूल जाओ सिद्धांत पर काम करता है। इसको एक बार दागने के पश्चात इसे पुनः निर्देशित करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। जैसे जैसे टारगेट मूव करता है उसी के थ्रू ये अपने आप को मैनूवर या परिवर्तन अपना रास्ता कर लेता है। ब्रह्मोस ब्रह्मोस प्रक्षेपास्त्र को भारत एवं रूस की संयुक्त परियोजना के तहत आपका विकसित किया गया है। ब्रह्मोस मध्य मध्यम दूरी की सुपरसोनिक मिसाइल है। भारत की नदी ब्रह्मपुत्र के ब्रह तथा रूस की मोस्कोवा नदी के से मिलकर इसका नाम हुआ है ब्रह प्लस मोस्कोवा यानी ब्रह्मोस। इसकी मारक क्षमता पहले 290 किलोमीटर तक थी, जबकि इसके नवीन संस्करण के तहत इसे बढ़ाकर 450 से 500 किलोमीटर कर दिया गया है। ब्रह्मोस मिसाइल ध्वनि की गति से लगभग तीन गुना तेज से चलती है, यानी सुपरसोनिक मिसाइल बोलते हैं इसको इंग्लिश में, सुपरसोनिक। अन्य रक्षा आयुध एवं उपकरण, युद्धक टैंक अर्जुन। इस युद्धक टैंक का विकास डीआरडीओ ने किया है। अर्जुन टैंक रात के अंधेरे में भी काम कर सकता है। युद्धक टैंक अर्जुन की गति अधिकतम 70 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच सकती है। T ninety S Bhishma tank, ये भी हमारे आर्मी का बहुत फेमस टैंक है। यह चार किलोमीटर के दायरे में प्रक्षेपास्त्र प्रक्षेपित कर सकता है, यानी इसमें मिसाइल दागने की क्षमता भी है। यह ज़मीन में बिछाई गई बारूदी सुरंगों से भी अपनी रक्षा कर सकता है, जिन्हें हम माइंस बोलते हैं, लैंड माइंस, तो उसके उससे भी अपनी सुरक्षा ये कर सकता है। तो काफ़ी अच्छा टेक्निकल फीट है ये इसका। तेजस तेजस स्वदेश निर्मित चौथी पीढ़ी का हल्का लड़ाकू विमान है, एल सी ए यानी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है। इसका विकास हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किया है। अभी तेजस मार्क वन है, इसका मार्क टू बी का भी काम चल रहा है, जो कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड बनाएगा। ध्रुव, यह एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है, ए एल एच बोलते हैं इसको इंग्लिश में, एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर। और अभी देखिए एक और कॉम्बैट हेलीकॉप्टर भारत सरकार ने लॉन्च किया है, प्लीज़ आप उसका नाम मुझे comment में बताइए, बहुत फेमस, राजनाथ सिंह ने उसका इनॉग्रेशन किया था, तो बताइए क्या नाम है उसका। एक नया हेलीकॉप्टर, लड़ाकू हेलीकॉप्टर भारत ने लॉन्च किया है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा यह विमान ट्विन इंजन यानी दो इंजन वाला है। पिनाका, पिनाका देखिए मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है, मतलब इसमें एक साथ आप कई सारे रॉकेट कुछ सेकंड के अंतराल पर दाग सकते हो। तो ये मतलब एक बहुत घातक प्रणाली है, आपके मतलब दुश्मन को संभलने का मौका बहुत कम देता है ये। इस पिनाका से मात्र देखिए चवालीस सेकंड में एक के बाद एक बारह रॉकेट प्रक्षेपित किए जा सकते हैं। तो आप इसकी जो हम कह सकते हैं मारने मारक क्षमता है उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। बैलिस्टिक मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइल वे मिसाइल हैं जिन्हें प्रक्षेपित करते समय आवश्यक बल तो लगाया जाता है, किंतु भूमि पर स्थित लक्ष्य पर गिरने के लिए उसे गुरुत्वाकर्षण के सहारे छोड़ दिया जाता है। आगे देखते हैं अन्य महत्वपूर्ण तथ्य। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को भारतीय मिसाइल प्रौद्योगिकी का पिता कहा जाता है, इन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, याद रखिएगा। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम भारत के ऐसे प्रथम राष्ट्रपति हैं जिन्हें भारतीय वायुसेना के सुखोई फाइटर एयरक्राफ्ट में तीस मिनट की उड़ान उड़ान भरी थी। संयुक्त राज्य अमेरिका ने जुलाई 1945 में पहला नाभिकीय विस्फोट किया, इसका कोड नेम ट्रिनिटी था। आर्यभट्ट द्वारा, आर्यभट्ट भारत द्वारा छोड़ा गया प्रथम उपग्रह था, 1975 में छोड़ा गया था इसे। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र की स्थापना थुम्बा गांव तिरुवनंतपुरम में इसलिए की गई क्योंकि यह भूचुंबकीय विषुवत रेखा पर स्थित है। पृथ्वी का घूर्णन पश्चिम से पूर्व यानी वेस्ट से ईस्ट की ओर होता है। इस दिशा में घूर्णन का लाभ उठाने के लिए कृत्रिम उपग्रहों को पश्चिम दिशा से पूर्व दिशा में प्रक्षेपण किया जाता है। आप देखिएगा जब इसरो सैटेलाइट लॉन्च करता है तो डीडी न्यूज़ वगैरह पे उसका लाइव आता है, आप प्लीज़ एक बार देखने की कोशिश कीजिएगा। पॉलीग्राफ मशीन झूठ पकड़ने में प्रयोग में लाई जाती है। होलोग्राफी में किसी वस्तु के त्रिविमीय यानी थ्री डायमेंशनल प्रतिरूप को अंकित तथा पुनरावृत्ति करने की तकनीक तकनीक को कहा जाता है। आपने देखा होगा होलोग्राम वगैरह बुक्स पर लगे रहते हैं, जब आप जिसको हम थोड़ा सा अगर इधर तिरछा करके देखते हैं तो उसमें अलग अलग कलर्स हमें दिखाई देते हैं, तो वो थ्री डायमेंशनल टेक्निक होती है, उसके थ्रू बनाया जाता है। वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद council for scientific and industrial research की स्थापना 1942 में हुई थी। देखिए ये और डीआरडीओ काफ़ी लगातार पूछे जाते रहते हैं कि इनकी स्थापना कब हुई। डीआरडीओ उन्नीस सौ अट्ठावन और हमारा जो सीएसआईआर है इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई और ये department of science and technology विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत ये काम करता है। वैज्ञानिक सीएसआईआर का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और भारत के प्रधानमंत्री सीएसआईआर के अध्यक्ष होते हैं। अंतरिक्ष, भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में सोवियत संघ के उपग्रह स्पुतनिक वन के सफल प्रक्षेपण के साथ ही विश्व ने अंतरिक्ष युग में प्रवेश किया। भारत में भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति इनकोस्पार का गठन वर्ष उन्नीस सौ बासठ में किया गया, यही बाद में इसरो बनता है। इस समिति के अध्यक्ष प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष प्रसिद्ध अंतरिक्ष वैज्ञानिक डॉक्टर विक्रम साराभाई थे। विक्रम साराभाई को भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक कहा जाता है, father of Indian space programme इनको बोला जाता है। पुनर्गठन प्रक्रिया के फलस्वरूप 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र की यानी इंडियन स्पेस अनुसंधान संगठन इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई। पहले इसका नाम इनकोस्पार था, एक बार ये भी पूछा जा चुका है कि इसरो का पुराना नाम क्या था, तो इसरो का पुराना नाम इनकोस्पार था और 15 अगस्त हमारे स्वतंत्रता दिवस उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना की गई है नए नाम से। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र यानी V Vikram Sarabhai space centre V S S C Thiruvananthapuram में स्थित है। यह केंद्र रॉकेट अनुसंधान तथा प्रक्षेपण यान के संबंधी विकास परियोजनाओं को संचालित करता है। यू आर राव उपग्रह केंद्र बेंगलुरु, इस केंद्र में उपग्रह परियोजनाओं के डिजाइन व निर्माण संबंधी कार्य किए जाते हैं। एस एच ए आर यानी श्री हरिकोटा केंद्र, इसे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र के रूप में भी जाना जाता है। इसको देखिए पूरा एस डी एस सी और डैश लगा के एस एच ए आर लिखा जाता है। इस उपग्रहों का प्रक्षेपण हमेशा इसी केंद्र से किया जाता है। मुख्य नियंत्रण सुविधा हासन, एम सी एफ मतलब मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी, मुख्य नियंत्रण सुविधा, यह कर्नाटक के हासन जिले में स्थित है। यह केंद्र कक्षा में उपग्रह की सभी गतिविधियों की निगरानी एवं नियंत्रण का कार्य भी करता है। प्रथम, प्रमुख भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट, यह प्रथम भारतीय उपग्रह है जिसे स्वदेशी तकनीक से निर्मित किया गया है। मैंने आपको बताया था यह 19 अप्रैल 1975 को पूर्व सोवियत संघ के कापुस्तिन यार अंतरिक्ष केंद्र से कॉस्मोस थ्री एम प्रक्षेपण यान द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। भू तुल्यकालिक उपग्रह यानी जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट्स, सैटेलाइट्स के देखिए कई टाइप के होते हैं, जियो स्टेशनरी, जियो सिंक्रोनस, ठीक है, लो, कुछ लो अर्थ ऑर्बिट में रहते हैं, कुछ सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में रहते हैं, तो अलग-अलग तरीके के उपग्रह होते हैं। भूतुल्यकालिक उपग्रह को भूस्थिर उपग्रह भी कहते हैं। यह उपग्रह एक वृत्ताकार कक्षा में घूमते हैं यानी सर्कुलर ऑर्बिट में घूमते हैं। यह लगभग छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर 24 घंटे में पृथ्वी की एक बार परिक्रमा करते हैं। अपनी धुरी पर 24 घंटे में ही परिभ्रमण करती है पृथ्वी अपनी धुरी पर, और ये भी 24 घंटे में उसका चक्कर लगाते हैं। तो जियो स्टेशनरी मतलब ये अर्थ के सापेक्ष एकदम स्टेशनरी या रुके हुए या स्थिर हमें दिखाई देते हैं। देखिए इसने लिखा है, अतः भूतुल्यकालिक उपग्रह पृथ्वी के सापेक्ष स्थिर प्रतीत होते हैं। भूतुल्यकालिक उपग्रह में इनसैट व जी सैट श्रेणी के उपग्रह रखे जाते हैं। कार्टोसैट भारत का प्रथम सुदूर संवेदन उपग्रह है जो कक्षीय त्रिविमीय प्रतिबिंब प्रदान करने में सक्षम है। मैटसैट देश का पहला मौसम संबंधी विशिष्ट उपग्रह है जो स्पेशली मौसम संबंधी जानकारियां देने के लिए बनाया गया है। एजुसेट ये शिक्षा, एजू मतलब देखिए एजुकेशन सैटेलाइट, एड्यू, एजू उससे निकला है एजुकेशन सैटेलाइट। एजुसेट शिक्षा का कार्य करने के लिए समर्पित दुनिया का प्रथम उपग्रह था। चंद्रयान प्रथम, चंद्रयान प्रथम चंद्रमा के लिए समर्पित भारत का प्रथम पहला मिशन था। 22 अक्टूबर 2008 को ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी polar satellite launch vehicle P S L V C ग्यारह के द्वारा चंद्रमा की कक्षा में इसे प्रक्षेपित किया गया था। अमेरिका, रूस, चीन, यूरोपीय संघ व जापान के बाद भारत छठा ऐसा देश है जो चंद्रमा के लिए यान भेजने में सफल हुआ। मंगलयान ये बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था हमारे इतिहास में, हमारे अंतरिक्ष कार्यक्रम के इतिहास में। यह 5 नवंबर 2013 को अंतरिक्ष आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी पी एस एल वी पच्चीस के द्वारा सफलतापूर्वक छोड़ा गया था। 24 सितंबर 2014 को यह मंगल ग्रह की कक्षा में प्रवेश कर गया। इस उपलब्धि के साथ ही भारत ने पहले ही प्रयास में मंगल तक पहुँचने वाला पहला देश तथा रूस, अमेरिका, यूरोपीय संघ के बाद मंगल तक पहुँचने वाला कुल चौथा देश बन गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है और सबसे जो इसका हम कह सकते हैं एक हाईलाइटिंग पॉइंट था वो ये था, जिस कीमत पर भारत ने इसका प्रक्षेपण किया था वो दुनिया से लगभग कहते हैं कि एक चौथाई दाम में हमने उसका प्रक्षेपण कर दिया था। इतनी कम लागत में हमने ये बनाया था, तो कहीं ना कहीं भारत की एक कॉस्ट इफेक्टिव सैटेलाइट टेक्नोलॉजी को भी दर्शाता है। चंद्रयान टू बाईस जुलाई 2019 को श्री हरिकोटा के हरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र शार के द्वार द्वितीय लॉन्च पैड से G S L V mark third M one rocket द्वारा भारत के चंद्रयान टू मिशन का प्रक्षेपण सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। यह G S L V mark two rocket की पहली परिचालन उड़ान थी। चंद्रयान टू पहला ऐसा मिशन था जो चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव साउथ पोल पर पहुंचकर वहां अनुसंधान संचालित करने हेतु था। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक विक्रम साराभाई के नाम पर लैंडर को विक्रम नाम दिया गया था, जबकि रोवर का नाम प्रज्ञान रखा गया था। ज्ञातव्य है कि लैंडर की चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग होनी थी, लेकिन इसरो से संपर्क टूट जाने के कारण यह हार्ड लैंडिंग से चंद्रमा की सतह पर उतरा, तो यह असफल रहा था, लेकिन उसका जो ऑर्बिटर था वो अभी भी हमारी कक्षा में घूम रहा है और हमें जानकारियाँ भेज रहा है। प्रक्षेपण यान एस एल वी यानी सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल थर्ड, 18 जुलाई 1980 को सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल थर्ड का सफल प्रायोगिक परीक्षण किया गया था। यह चार चरणों वाला साधारण क्षमता का प्रक्षेपण यान था। इसमें ठोस ईंधन यानी सॉलिड फ्यूल प्रणोदक का उपयोग किया गया था। एस ए एस एल वी यानी augmented satellite launch vehicle, A S L V का निर्माण 150 के जी यानी 150 किलोग्राम भार तक के उपग्रहों को पृथ्वी की निचली कक्षा में स्थापित करने के लिए किया गया था। पी एस एल वी यानी पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, इसे भारत का देखिए वर्क पावर या पावर हाउस ऑफ इसरो भी बोला जाता है, क्योंकि सबसे सफल इसरो का अगर कोई लॉन्च व्हीकल है वो यही रहा है। यह चार चरणों वाला ध्रुवीय प्रक्षेपण यान है। इसमें देखिए पहले चरण होता है सॉलिड लिक्विड सॉलिड लिक्विड, इसमें ऐसे चलते हैं चार चरण अलग अलग फ्यूल पे। तो पी एस एल वी के प्रथम व तृतीय चरण में देखिए ठोस, मैंने कहा ना सॉलिड प्रणोदक तथा द्वितीय और चतुर्थ चरण में लिक्विड या द्रव प्रणोदकों का प्रयोग किया जाता है। G S L V geo synchronous satellite launch vehicle, ये एक भूतुल्यकालिक उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स में जो लॉन्च किए जाते हैं वो जी एस एल वी के थ्रू ही किए जाते हैं। जी एस एल वी तीन चरण वाला उपग्रह प्रक्षेपण यान है, जिसके प्रथम चरण में ठोस प्रणोदक, द्वितीय चरण में द्रव प्रणोदक तथा तृतीय चरण में क्रायोजेनिक इंजन का उपयोग किया जाता है। जैसे सी ई ट्वेंटी है क्रायोजेनिक इंजन सी ई या क्रायोजेनिक इंजन 25 है, इस तरीके के इंजनों का इसमें प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा जो नीचे के चरण है पी एस एल वी में, उसमें विकास इंजन नामक एक इंजन का भी प्रयोग किया जाता है, जो पी एस एल वी है उसमें।
क्रायोजेनिक इंजन में अत्यंत निम्न ताप पर प्रणोदक के रूप में द्रव हाइड्रोजन यानी माइनस दो सौ तिरपन डिग्री सेल्सियस पर व द्रव ऑक्सीजन माइनस एक सौ तिरासी डिग्री सेल्सियस पर इनका उपयोग किया जाता है। देखिए जो क्रायोजेनिक्स है, एक शब्द आता है क्रायोजेनिक्स, तो एक बार पूछ लिया था कि क्रायोजेनिक्स शब्द किससे संबंधित है। देखिए जो बहुत कम टेम्परेचर पर जिन चीज़ों की स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं क्रायोजेनिक्स, मतलब science of ultra low temperatures, ये होता है क्रायोजेनिक्स, याद रखिएगा। क्रायोजेनिक प्रौद्योगिकी भौतिक विज्ञान के संदर्भ में अत्यंत निम्न तापीय अवस्था में पदार्थों के उत्पादन एवं व्यवहार को क्रायोजेनिक्स कहते हैं। आगे परीक्षा उपयोगी और तथ्य देख लेते हैं। गगन क्या है? देखिए गगन का मतलब होता है GPS aided geo augmented navigation system. ISRO तथा भारतीय विमान विमानपत्तन प्राधिकरण यानी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने भारतीय वायु क्षेत्र हेतु जीपीएस समर्थित भू संवर्धन दिशा निर्देशन यानी गगन परियोजना को उपग्रह आधारित संवर्धन तंत्र के रूप में विकसित किया। देखिए हमें पता है जो फ्लाइट्स वगैरह चलती हैं उसमें बहुत एक्यूरेट पोजीशन पता होनी बहुत ज़रूरी है, तो ए ए आई यानी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया और गगन ने मिलकर इसका संपादन किया है। यह विमानन क्षेत्र में सहायता के अलावा सुरक्षा एजेंसियों, दूरसंचार उद्योगों तथा समुद्री मार्गों से संबंधित जानकारी प्राप्त करने हेतु आदि आदि हेतु लाभदायक है। भुवन, यह भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र द्वारा संगठन द्वारा निर्मित एक सॉफ्टवेयर है। इससे भारत के भूभागों को त्रिविमीय थ्री डायमेंशनल चित्रों के रूप में इंटरनेट पर देखा जा सकता है। गूगल अर्थ व विकीमैपिया की भांति इसमें भूभागों को अलग-अलग ऊंचाइयों से देखा जा सकता है। श्री हरिकोटा द्वीप पुलिकट झील को बंगाल की खाड़ी के समुद्र से अलग करता है। अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा ने मंगल अन्वेषण हेतु स्पिरिट, अपॉर्चुनिटी तथा क्यूरियोसिटी नामक रोवर मंगल पर भेजे हैं। कैसिनी नासा द्वारा शनि एवं उसके उपग्रहों का अध्ययन करने हेतु प्रक्षेपित रोबोटिक अंतरिक्ष यान है। और महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। स्पुतनिक वन पूर्व सोवियत संघ द्वारा अंतरिक्ष में छोड़ा गया सबसे पहला उपग्रह था। स्पुतनिक टू जीवित प्राणी लाइका नामक कुतिया इसमें गई थी को अंतरिक्ष में ले जाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान था, लेकिन वो वापस नहीं आ पाया था तो उसकी मृत्यु हो गई थी। पूर्व सोवियत संघ के यूरी गागरिन ने मानव द्वारा पहली अंतरिक्ष यात्रा करने का कीर्तिमान बनाया था। यूरी गागरिन ने 12 अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ को पृथ्वी को एक परिक्रमण वोस्तोक नामक यान से किया था। पृथ्वी का एक परिक्रमण वोस्तोक नामक यान से इन्होंने किया था। पूर्व सोवियत संघ की वेलेंटीना टेरेश्कोवा प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री बनी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, टेरेश्कोवा काफ़ी पूछा जाता है। नील आर्मस्ट्रांग चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले मानव थे। जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में अपोलो द्वितीय यान की मदद से नील आर्मस्ट्रांग ने यह उपलब्धि हासिल की। नील आर्मस्ट्रांग के बाद अब देखिए एक और अपोलो यान अभी रिसेंटली भेजा गया है, बताइए उसका नाम क्या है comment में। अभी current affairs का ही क्वेश्चन है, अभी हाल ही में नासा ने लॉन्च किया है इसको, याद रखिएगा, अभी लॉन्च किया है कुछ दिन पहले। नील आर्मस्ट्रांग के बाद उनके सह अंतरिक्ष यात्री Edwin E Aldrin junior Buzz Aldrin ने चंद्रमा पर कदम रखा था। तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय तत्कालीन स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा थे। राकेश शर्मा अन्य दो सोवियत अंतरिक्ष यात्रियों के साथ Soyuz T one T eleven sorry Soyuz T eleven अंतरिक्ष यान से अंतरिक्ष यात्रा पर गए थे। कल्पना चावला वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में मिशन एस टी एस सत्तासी में अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय मूल की महिला बनी थी। एक फरवरी 2003 को अंतरिक्ष यान Columbia mission S T S one zero seven वातावरण में री एंट्री जब उसने की, पुनः प्रवेश के दौरान नष्ट हो गया था। इस दुर्घटना में कल्पना चावला, जिनका यह दूसरा अंतरिक्ष मिशन था, उनकी मृत्यु हो गई थी। अमेरिका में देखिए क्या क्या बोले जाते हैं। अमेरिका में एस्ट्रोनॉट्स बोला जाता है, रूस में अंतरिक्ष यात्रियों को कॉस्मोनॉट्स बोला जाता है, चीन में टाइकोनॉट्स बोला जाता है और भारत में व्योमोनॉट्स बोला जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए गगनयान मिशन अभी भारत का आ रहा है, तो व्योमोनॉट्स आप याद रखिएगा। तो हमारा आज का वीडियो यही था और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।